नमस्कार दोस्तों, आप सभी का LawSikho के दैनिक समाचार विश्लेषण में चलिए आज के आर्टिकल्स देखते हैं। आज का जो हमारा पहला आर्टिकल है ये कास्ट बेस्ड वायलेंस जो होती है महिलाओं के अगेंस्ट, उसके बारे में है। सेक्सुअल असॉल्ट, उसके साथ में कास्ट बेस्ड वायलेंस और उसके ऊपर जेंडर वायलेंस, ये तीनों का जहां सम्मिश्रण होता है उस बारे में ही हम बात करेंगे। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में ऐसा ही एक केस हुआ था। कुछ महीनों पहले आपको हाथरस का इंसिडेंट भी याद होगा, वहां पे भी हमको ऐसी ही स्थिति देखने को मिली थी। इस आर्टिकल में हम उन सारे आयामों के बारे में बात करेंगे जो कि सुप्रीम कोर्ट के केस में यहाँ पे चर्चा में रहे हैं। उसके बाद में जो आज का हमारा दूसरा आर्टिकल है, ये चीन की जो टू चाइल्ड पॉलिसी है उसको अपने आप में ख़त्म करते हुए अब यहाँ पे तीन चिल्ड्रन भी चीन के द्वारा, चीन सरकार के द्वारा अलाउ किए जाएंगे। चीन वो देश था जिसने पहली दफ़ा यहाँ पर वन चाइल्ड पॉलिसी लागू करी थी, फिर 2016 में उन्होंने रिलैक्सेशन देकर टू चाइल्ड पॉलिसी को लागू किया और अब 2021 में यहाँ पर तीन चाइल्ड भी अलाउ रहेंगे। तो क्या कारण है इस फैसले के पीछे, हम ये एक विस्तृत चर्चा में जानेंगे। तो चलिए मैं आगे बढ़ूं उससे पहले मैं अपना परिचय करवाना चाहूंगा। मैं खुशवंत पवार। आप चाहे तो मुझसे ट्विटर और लिंक्डइन पर जुड़ सकते हैं। जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी। अगर आपका कोई सुझाव हो, कोई प्रश्न हो तो वो आप मुझसे वहां सुझा सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए आज का एमसीक्यू देखते हैं। वह यह है कि वर्ल्ड नो टबैको डे ये किस दिन मनाया जाता है। आपका ऑप्शन ए है फर्स्ट जून, ऑप्शन बी है थर्टी फर्स्ट मई, ऑप्शन सी है फिफ्थ जून या ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं। जो भी आपका उत्तर हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वर्णनात्मक प्रश्न की ओर। तो आज का वर्णनात्मक प्रश्न ये है कि वुमेन की स्थिति भारत में ज़्यादा ही वल्नरेबल, संवेदनशील होती है, इसलिए इनके प्रति, इनके अगेंस्ट यहाँ पर इनके और हमें बहुत सारे यहाँ पर अत्याचार देखने को मिलते हैं। इस कथन पर आपको चर्चा करनी है। आप आपका उत्तर 250 शब्दों में लिख सकते हैं। तो चलिए जो हमारा पहला आर्टिकल है इसमें हम Patanjal Vali versus state of Andhra Pradesh, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर कास्ट, जेंडर और डिसेबिलिटी इन तीनों आयो, आयामों की चर्चा करी है। तो क्या था ये केस, उस बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर सेक्सुअल असॉल्ट का एक केस था एक 22 वर्षीय दलित महिला के अगेंस्ट। ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आया, उससे पहले ये मामला हाई कोर्ट में भी हो चुका है। हाई कोर्ट ने इन्हें जो आरोपी है उसे आईपीसी और प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट के अंतर्गत दोषी पाया गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में तब ये मामला गया तो इसे, इस आरोपी को धारा 376 सेक्शन 376 ऑफ आईपीसी रेप की धारा के अंतर्गत ही यहाँ पर आरोपी माना गया। मतलब यहाँ पे prevention of prevention of atrocity जो एक्ट है उससे बाहर रखा गया और इसमें कन्विक्शन नहीं हुआ आरोपी का।
अब यहाँ पर इंटरसेक्शन की बात की गई है कि अलग अलग कैसे आयाम यहाँ पे मार्जिनलिटीज़ के, हाशिएपन के अलग अलग आयाम आपस में आके मिलते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर रिकॉग्नाइज करा कि वह वुमेन जो कि कास्ट, क्लास, रिलीजन, डिसेबिलिटी और सेक्सुअल ओरिएंटेशन के कारण महिलाएं जो विभिन्न यहाँ पर या जो marginalise caste, class, religion, disability और सेक्सुअल ओरिएंटेशन से बिलोंग करती है, उनके अगेंस्ट ज़्यादा अत्याचार और ज़्यादा भेदभाव देखने को मिलता है और ये, ये दो या उससे ज़्यादा ग्राउंड्स पर, आयामों पर हो सकता है। कोर्ट ने यहाँ पर ये भी चीज़ बताई है कि यहाँ पर स्पेशल एम्फेसाइज दिया है कि हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली जो है उसमें महिलाओं के, महिलाओं खासकर जो डिसेबल महिलाएं हैं उनको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो यौन शोषण है या सेक्सुअल असॉल्ट है उससे यहाँ पर झेलना पड़ता है। तो उसके लिए हमारे सिस्टम को और तैयारी इस बारे में करनी चाहिए और अपनी संवेदनशीलता बढ़ानी चाहिए। खासकर अगर जजेस की बात करें, पुलिस की बात करें, न्यायिक प्रणाली जो है इसके ये मुख्य दो हिस्से हम मान सकते हैं, जज, हमारी जुडिशरी, हमारी पुलिस जो कि इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी है, तो इन्हें भी इस बारे में और सेंसिटाइज होना चाहिए और अपने आप को यहाँ पर तैयार करना चाहिए। कुछ केसेस की बात की गई है, जैसे 2006 का Dinesh alias Buddh versus state of Rajasthan case. इस केस में भी अगर हम देखें तो यहाँ पर भी एक शेड्यूल क्लास की, शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करने वाली महिला के साथ में यहाँ पर रेप हुआ, लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने यह हेल्ड करा कि जो कास्ट का एक एंगल बताया जा रहा है प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट में यहाँ पर दोषी नहीं पाया गया, जैसे हमें यहाँ पे पतंजमल वैली वैल्यू केस में देखने को मिलता है। वही 2017 में भी Ashrafi versus state of UP की बात हुई, यहाँ पर भी कोर्ट ने हेल्ड करा कि कोई ऐसा एविडेंस नहीं है कि जो आरोपी उसे कास्ट पता थी और कास्ट को देखते हुए ये आरोप हुआ है, इसके लिए भी उन्हें प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट में हम नहीं बुक कर सकते, नहीं कन्विक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा 2019 का अगर हम केस देखें तो Khuman Singh versus state of MP, यहाँ पे भी ऐसा कोई एविडेंस नहीं मिला जिसमें कास्ट को ग्राउंड मान सकते। तो यहाँ पर एविडेंस ये होना ज़रूरी है, सबूत होना ज़रूरी है कि अगर हम डिफरेंट चीज़ों को सम्मिलित करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो एक्यूज्ड है उसे क्राइम करने के पहले उस महिला की कास्ट पता होनी चाहिए, तभी ऐसी स्थिति, ऐसा सबूत, ऐसा एविडेंस हम मान सकते हैं कि इसे प्रिवेंशन ऑफ, उस आरोपी को प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट के अंतर्गत कन्विक्ट किया जा सकता है। तो अगर हम देश में बात करें तो अलग-अलग राज्यों में यहाँ पर महिलाओं के अगेंस्ट अपराध देखने को मिलते हैं। उनमें जो मुख्य राज्य है उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा हमें अपराध देखने को मिलते हैं, उसके बाद में वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश, ये पांच वो राज्य है जहाँ पे महिलाओं के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा हमें अपराध देखने को मिलते हैं। उसके अलावा असम, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और दिल्ली भी ऐसे राज्य है जहाँ पर महिलाओं के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा क्राइम हमें देखने को मिलता है।
चलिए तो दूसरा आर्टिकल है चाइल्ड की, चीन की जो टू चाइल्ड पॉलिसी है उसे रिलैक्स किया गया है। यहाँ पर क्यों रिलैक्सेशन दिया गया है? अगर हम चीन में देखें तो चीन की आबादी स्लो करने के लिए यहाँ पर चीन के द्वारा समय-समय पर कदम उठाए गए हैं और अभी यहाँ पर ये कदम जो चीन की आबादी कम करने के लिए उठाए गए थे, लेकिन अब चीन ने बिल्कुल उनका यहाँ पर हम कह सकते हैं एक यू टर्न हुआ है कि चीन ने यहाँ पर तीन चिल्ड्रंस को पर कपल अलाउ किया है। तो चीन की जो 1950 से एक स्ट्रेटजी चलती आई थी उसमें ये बहुत बड़ा एक यू टर्न हमें देखने को मिलता है। चीन की वन चाइल्ड पॉलिसी अपने आप में बहुत ज़्यादा फेमस है। ये लीडर डेंग जियाओपिंग के द्वारा 1980 में लागू की गई थी, जिसमें प्रति कपल प्रति पति पत्नी यहाँ पर केवल एक ही चाइल्ड को अलाउ किया गया था। हर दंपति केवल एक से ज़्यादा बच्चे नहीं कर सकते थे। 2016 में यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी जो रूल कर रही थी, इन्होंने इस वन चाइल्ड पॉलिसी को रिलैक्स किया और यहाँ पर दो चिल्ड्रन पर कपल प्रति, प्रति, प्रति दंपति यहाँ पे दो बच्चों को अलाउ किया। तो इसके रीज़न क्या थे? 2016 में ये जो कदम उठाया गया इसके पीछे रीज़न ये था कि चीन की जो वयोवृद्ध आबादी थी वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी, एजिंग पॉपुलेशन इनकी बहुत रैपिडली ग्रोथ हो रही थी। उसके अलावा अंडरमाइनिंग इकोनॉमिक ग्रोथ, तो यहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो भी अपने आप में प्रभावित हो रही थी, आर्थिक स्थिति प्रभावित हो रही थी, क्योंकि अगर आपको अर्थव्यवस्था को चलाए रखना है तो यहाँ पर ज़रूरी हो जाता है कि आपका जो युवक वर्ग है, आपका जो युवा वर्ग है वो काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनका स्ट्रेंथ अपने आप में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। उसके अलावा अगर परफॉर्मेंस ऑफ द पॉलिसी देखें, इस पॉलिसी की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पर इसे इन्फोर्स करने के लिए बहुत सारे इंसेंटिव्स दिए गए फैमिलीज़ को, यहाँ पर कॉन्ट्रासेप्टिव जो है उनको वाइडली अवेलेबल किया गया। जब हम वन वन चाइल्ड पॉलिसी की बात करते हैं और यहाँ पे बहुत सारे सैंक्शंस लगाए गए अगर आप वायलेशन करते हैं तो। इसको देख, इसको यहाँ पर इसका कहीं ना कहीं हमें रिजल्ट भी मिला। यहाँ पे चीन में देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसका रिजल्ट भी मिला, क्योंकि यहाँ पर करीब कहते हैं कि 40 करोड़ जो यहाँ पर जन्म होने वाला था बच्चों का उससे प्रिवेंट कर दिया गया। मतलब 40 करोड़ आबादी जो है जो बढ़ सकती थी चीन में उसे कंट्रोल कर दिया गया। लेकिन उसका अभी हमें रिजल्ट ये देखने को मिलता है कि इनकी अर्थव्यवस्था अभी खतरे में आ रही है। यहाँ पर एक और चीज़ ये है कि कुछ चुनौतियाँ थी, कुछ इश्यूज थे इससे जुड़े हुए जो चीन में ये पॉलिसी लाई गई, इसकी काफ़ी आलोचना भी की गई, क्योंकि बहुत ही फोर्सफुली यहाँ पर एबॉर्शन और स्टेरिलाइजेशन की जैसी गतिविधियाँ करी गई लोगों की यहाँ पर सहमति के विरुद्ध जाकर। यहाँ पर कहीं ना कहीं जो पुअर आबादी थी, जो गरीब आबादी थी चीन में, उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा अनफेयर हुआ, क्योंकि रीच कहीं ना कहीं जो सैंक्शन है वो, आ, उनको पे कर सकते थे, यहाँ पर कोई सज़ा होती थी, कोई फाइन होता था तो उसे दे सकते थे, लेकिन पुअर जो गरीब जनसंख्या उनके हाथ में ऐसा कोई भी रास्ता नहीं था। और इससे एक विपरीत परिणाम, एक नकारात्मक परिणाम परिणाम ये भी पड़ा वन चाइल्ड पॉलिसी से कि यहाँ पर जो एक लिंगानुपात रहता है उसमें बहुत बड़ा गैप आ गया। यहाँ पर जो सेक्स रेशियो था वो कहीं ना कहीं मेल्स की तरफ, लड़कों की तरफ वो ज़्यादा झुक गया। मतलब आज अगर हम देखा जाए लिंगानुपात तो यहाँ पर चीन में जो पुरुषों की संख्या है वो महिलाओं से कहीं ज़्यादा हो गई है। तो 2016 में जैसे मैंने बताया कि इस पॉलिसी को रिलैक्स किया गया और दो चिल्ड्रन पर कपल यहाँ पे हर दंपति के लिए दो चिल्ड्रन यहाँ पर अलाउ किए गए। लेकिन 2020 में जब सेंसस का डेटा इन्होंने देखा तो इन्हें पता चला कि इससे फिर भी जो पॉपुलेशन ग्रोथ वो देखना चाहते थे, खासकर युवा पॉपुलेशन का, वो देखने को नहीं मिला और उसके बाद में ही ये कदम उठाया गया। अगर चीन का हम फर्टिलिटी रेट देखें तो ये 1.3 है। अगर आपकी जनसंख्या को आपको रिप्लेस करते चल, चलते रहना है तो कम से कम 2.1 का यहाँ पर रिप्लेसमेंट एक फर्टिलिटी रेट लेना चाहिए, तभी उसको रिप्लेसमेंट लेवल का माना जा सकता है। तो यहाँ पर यह अनुमानित किया गया है यूनाइटेड नेशन के द्वारा, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा कि 2025 तक मोस्ट पॉपुलस कंट्री जो है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जो कंट्री है वो भारत बन जाएगा और जो चीन के पास ये टैग है मोस्ट पॉपुलस का टैग, वो भारत के पास में आ जाएगा। वही 2030 से देखा जाएगा कि चीन की आबादी तेज़ी से घटेगी, जो कि इनकी अर्थव्यवस्था को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचा सकती है। यहाँ पर रीज़न देखिए कि रीज़न फॉर फीवर चिल्ड्रन क्या है, क्यों क्यों कम बच्चे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। कहीं ना कहीं जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है, जो जीवन जीने के लिए जो खर्च होने वाला अमाउंट है ये अपने आप में बढ़ गया है। यहाँ पर अगर एजुकेशन देखें तो एजुकेशन का खर्च है, उसके अलावा यहाँ पर एजिंग पॉपुलेशन को सपोर्ट भी करना पड़ता है, इसलिए भी यहाँ पर लोग ज़्यादा बच्चे नहीं पैदा कर रहे हैं। और उसके अलावा एक कल्चरल शिफ्ट भी देखने को मिल रहा है वन चाइल्ड पॉलिसी के कारण, जैसे मैंने बताया कि लिंग अनुपात में एक बहुत बड़ा हमें अंतर देखने को मिलता है। तो अपने आप में ये एक बहुत अलग प्रकार की पॉलिसी, जब वन चाइल्ड पॉलिसी आई इसकी बहुत आलोचना की गई। एक मानव अधिकार के लिए जो एक रिप्रोडक्टिव राइट रहता है उस पर एक बहुत बड़ी चोट थी। उसके अलावा अब अगर उसके दूरगामी परिणाम हम देखें तो ये भी देखने को मिल रहा है कि अर्थव्यवस्था में इनकी एजिंग पॉपुलेशन बढ़ रही है तो इनकी अर्थव्यवस्था में भी नकारात्मक प्रभाव बढ़ सकता है। तो जब भी हम भारत में भी कई बार आ, हमारी बात होती है कि पॉपुलेशन कंट्रोल कोई एक्ट लाना चाहिए, कोई बिल लाना चाहिए, तो हमें जो इतिहास में जो अभी करंटली जो दूसरे गलतियां कर चुके हैं उससे हमको सीख कर कोई भी पॉलिसी, कोई भी कानून, कोई भी नियम लाना चाहिए। तो चलिए आज का विश्लेषण हमारा यही समाप्त होता है। अधिक जानकारी के लिए आप LawSikho की वेबसाइट lawsikho dot com visit कर सकते हैं। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned.